नमस्कार दोस्तों, आज की जो स्टॉक लर्निंग होगी वो एक ऐसी कंपनी को लेकर के है जो एंटरटेनमेंट की दुनिया की कहते हैं बादशाह है। <clears throat> बादशाह का मतलब ये है जो इंडिया और इंडिया से बाहर भी कामकाज करती हो, जिसका नाम है इरोस इंटरनेशनल्स। अब इस कंपनी के बारे में क्यों चर्चा करेंगे, उसके पीछे कुछ कारण है। और कारण ये देखा जा रहा कि पहले पिछले एक साल की ट्रेंडिंग व्यू को देखा जाए या पिछले छः महीने की ट्रेंडिंग व्यू को देखा, लगातार इसकी कंपनी की जो स्टॉक प्राइस है उसमें गिरावट सा माहौल बना हुआ। जब ये गिरावट सी माहौल है तो कभी कई कई बार स्टॉक में एक परसेंट, दो परसेंट, पाँच परसेंट की अपर साइड के लिए खुल जाती है। इसका मतलब क्या है और क्या ये मतलब ये तो नहीं कहता है कि इस स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग के पर्पज से ही किया जाता हो। कंपनी देखा जाए तो केवल इंडिया, मैंने कहा कहा था कि बादशाह जैसी, क्यों? क्योंकि ये कंपनी केवल इंडिया में नहीं, इंडिया से बाहर भी अपनी कामकाज करती है। इसका कामकाज है फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड जो काम है ना, जिसमें डिस्ट्रीब्यूशन का है, फिल्म मल्टीनेशनल लेवल पे उनको अलग अलग लैंग्वेज में कन्वर्ट करने का सिचुएशंस हैं, इन सारे के सारे कामकाज करती है। और ये देखा गया कि इनकी यूके में, यूएस में, दुबई में, हर जगह पे अलग अलग कंपनी, सिंगापुर में अलग अलग कंपनी उन्होंने खोल के रखा हुआ है, जो कि अलग अलग कंट्री में अलग अलग लैंग्वेज के लिए कंपनी कामकाज करती हो। तो चलिए आज की लर्निंग में हम थोड़ा सा अब बैकग्राउंड में बड़ी देर से देख रहे होंगे तो लगातार यही चलती है। तो ये इस कंपनी का जो क्या कहते हैं इसको, टैगलाइन चल रहा है, इसकी पिक्चर पिक्चर चल रही है अलग अलग कंट्री को लेकर के, अलग अलग जगह को लेकर के। चलिए जानने के समझने के प्रयास करते हैं कंपनी का क्या कहना चाहता है। तो देखने को मिला कंपनी जो इरोस इंटरनेशनल जो मीडियाज वर्ल्ड है, एक तो देखने को मिला कि leading global company in the India, जो कि इंडियन फिल्म इंटरटेनमेंट इंडस्ट्रीज को लेकर कहती है, एंड कहती को प्रोड्यूस, और ये प्रोड्यूस भी करती है, एक्वायर भी करती है, और the distribute Indian language films in the multiple format world wide including, जो हमने पहले कहा कि अलग अलग कंट्रियों के लिए अलग अलग लैंग्वेज में इसको कन्वर्ट करती है, वो कहते हैं डबिंग का काम, और टेलीविजन इंडस्ट्री में डिजिटल प्लेटफॉर्म पे कंपनी है। वेबसाइट पर इतने सी बात ही मेंशन करके रखा हुआ है। चलिए, जबकि ये स्टॉक में देखा गया कंपनी को लेकर के तो पूरे के पूरे मार्केट का एक सौ छिहत्तर करोड़ का। दोस्तों यहाँ पे एक बात भी मैं रोकना चाहूँगा, जहाँ पे हम लोग सुनते हैं ना अक्सर, आज कोई मूवी रिलीज हुई और मूवी दो दिन के बाद सौ करोड़, दो सौ करोड़, चार सौ करोड़ का रिवेन्यू कमा रही है, कमा रही है, कमा रही है। भाई कमा कौन रहा है मुझे ये समझ नहीं आता है। जो के रिलेटेड जो डबिंग का काम का उनका उनकी कमाई कितनी छुट्टी पर, उसके बाद बाद इसकी कमाई, ये सब आंकड़ा देखने को मिलती है। और इसके आंकड़ा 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 के अकॉर्डिंग कहती है मार्केट का छिहत्तर करोड़ का। स्टॉक प्राइस का अठारह के आसपास का है, जो कि बुक वैल्यू से हमेशा के लिए कहते हैं कि अंडर वैल्यूड है। कितना पता है कितना चढ़ा है? बुक वैल्यू के अकॉर्डिंग केवल 18 परसेंट ही इसकी करंट प्राइस आया, मतलब फेस वैल्यू से देखा जाए तो करीब 180 परसेंट आई और बुक वैल्यू से देखा जाए तो केवल 18 परसेंट। अब आते हैं स्टॉक को लेकर के भीड़ क्या है। तो जहाँ तक देखा गया कंपनी का एरोस को लेकर के, यहाँ पे भीड़ इतनी ज़्यादा है जिसका आंकड़ा आप नहीं निकाल सकते, क्योंकि अंडरग्राउंड्स में है, क्योंकि इसका प्रॉफिटेबिलिटी है वो निगेटिव है। जबकि इसके पीयर्स वाले जो कंपनी है उसका मार्केट में जो दुकान पे भीड़ लगी है ना लोगों की देखने की, वो चवालीस लोगों की है, यहाँ पे आंकड़ा नहीं कहता, जबकि प्रमोटर्स की होल्डिंग केवल सोलह परसेंट की है। ये भी मुझे लगता है कि यार चिंता की बात है क्या। इसके अलावा की बात करूँ तो कंपनी कुछ अर्निंग पार्ट्स लगातार डिक्लाइन करती है, जहाँ पे नंबर ऑफ शेयर करीब नौ करोड़ साढ़े नौ करोड़ के आसपास कहता है। यहाँ पे डेट इक्विटी की पोजीशन उतनी ज़्यादा नहीं है, जबकि करंट रेशियो नहीं देता है। आती है कंपनी को लेकर के, जो कंपनी उन्नीस सौ चौरानवे में बनी और कहती है जो film production and the exploration and the distribution पास करती नज़र आ रही है। चलिए इसको समझने की प्रयास करते हैं कुछ लेटेस्ट अपडेट के साथ, क्या कहना चाहते हैं। अब मार्केट में उछलती कूदती नजर आती है तो क्या कहती है कि सबसे पहले सेंटीमेंट को देखिए मार्केट में उन्होंने क्या किया, intimation of the approval of the extension of the annual general meeting. आखिर कौन सी ऐसी परिस्थिति हुई जो कंपनी का जो एनुअल जनरल स्टेट में एनुअल एजीएम होना था, इसका ड्यू डेट पता होगा, यदि हम लोग जानते हैं तो तीस जून तीस सितंबर को इसका ड्यू डेट होता है, अर्थात जो फाइनेंशियल ईयर है उसके छः महीने के अंदर आपको करना ही होगा। यही डेटा है, यदि अप्रैल में आपकी फाइनेंशियल ख़त्म हुई है तो आपको करना पड़ेगा, यदि मार्च में ख़त्म हुई है तो। अब यहाँ पे कहती है application of the extension of the AGM को लेकर के उन्होंने एप्लीकेशन किया था, इसके पीछे कुछ कारण भी होगी, आखिर उन्होंने क्यों किया था, क्या पर्पज से किया था, क्या इनके पास सिचुएशंस क्या हैं एजीएम होल्ड ना कराने को लेकर के। तो ये देखा गया कंपनी का, तो कहती है जो हम pass the board of director ने पास किया तेईस अगस्त को, कहती है ज़्यादा approve the made application for the registrar of the companies Mumbai को कहा, कहती है requesting the extension of the period of the three month की एक्सटेंशन को लेकर मांगा था। कहती है कि उनको अप्रूवल तो ये मांगा और उन्होंने कहा कि हमने ये चीज़ हमारे बोर्ड मीटिंग में ऐसा इंटीमेशन दिया है और ये हमारे साथ हमने अभी मांगा है, रिक्वेस्ट किया है। उसके दो दिन के दो दिन के बाद ये उन्होंने रिक्वेस्ट करा तेईस अगस्त को, और कल की अपडेट की बात हो तो कंपनी ने कहा ये कहा कि हमारे पास तेईस अगस्त 2024 को made on the application of the registrar और तीन मंथ के एक्सटेंशन को लेकर के बात कहा था, जो कि एनुअल जनरल मीटिंग तीस, तीसवां एनुअल जनरल मीटिंग होना, कंपनी का तीस साल हो चुका है मार्च चौबीस के एनुअल जनरल मीटिंग लिए। उसने कहा कि हमारे पास आरओसी से हमारे पास आ भी गया जो हमें अपनी एक्सटेंशन करने वाले हैं, और यहाँ कहती है कि तीन मंथ की बात उन्होंने कहा है जो इनके पास एक्सटेंशन की ग्रांट करती नज़र आई है। क्या इसी के पीछे मार्केट ने सेंटिमेंटल दोस्तों कुछ भी हो सकता है, मार्केट में जो ट्रेडर्स हैं ना वो कुछ भी सेंटिमेंट के हिसाब से कामकाज कर सकते हैं। जहाँ पे एक साल में मार्केट में बिल्कुल ही सटा सपाट पे था, और यहाँ पे देखिए मार्केट ने लोअर टू लोअर को हमेशा टच किया, ये लोअर टू लोअर को टच करती नज़र आ रही है। मैं ये नहीं कह रहा टच कर रही है, टच करती नज़र आ रही है। अब जब इससे पहले की भी आंकड़ा करके देखें, आंकलन करके देखें तो शायद लगता है कि ये इसके अकॉर्डिंग भी शायद टच करती हुई। तब ये जिस प्राइस के आसपास था एक साल पहले, उसी आसपास की कई बार इसमें आई है। मतलब ये है जो इसका संकेत ये देता है कि मार्केट में इनकी गिरावट का ज़्यादा डर लगता है, निवेशकों को डर डर लगता है। और निवेशकों में ये भी देखा जाए तो करीब करीब निवेशक की बात करें पैंसठ हज़ार के आसपास के निवेशक हैं। कब तक? मार्च चौबीस तक। अब इसमें एक चीज़ और है यार, जून का डेटा उन्होंने सबमिट नहीं किया, मतलब कुछ और भी फैक्ट, कुछ और भी इशू है। के पीछे देखा जाए जो हम चार्ट ग्राफ देख रहे थे, ये इसके पीछे भी डेटा करेक्टली है या नहीं है, तो चलिए जानने के प्रयासरत हैं। और कहती है यहाँ पे दिसंबर तेईस तक का डेटा यहाँ पे शामिल, क्वार्टरली बेसिस यहाँ पे दिसंबर तेईस तक का डेटा है। यदि हम इसकी कब किस किस डेटा की बात करें तो यदि हम कंसोलिडेटेड डेटा की बात करें या स्टैंडअलोन डेटा की बात करें तो दो हज़ार तेईस के बाद ऐसा कोई अपडेट नहीं आया। अर्थात समझ में मुझे एक बात आ रही है, यदि कोई स्टॉक ऐसे सर्च कर रहे हैं तो शायद इसके लिए पीती तो ये पॉइंट है ना, पॉइंट को लेकर के आपको जानना पड़ेगा कि ईपीएस कहता है कि नहीं कहता, इसकी बाकी प्रॉफिटेबिलिटी वाले आर ओ सी आर ओ कहता है कि नहीं कहता, क्योंकि ये डेटा ही अपडेटेड नहीं है। जहाँ हायर टू हायर उनतीस रुपये तक गया था, लोअर की बॉटम की बात थोड़ा सा भी बुरी सतह पे का मतलब लगातार गिरने की सिचुएशन ज़्यादा बनी है। ये कुछ आंकड़ा था, इसको क्या करें, इसको पिछले वाला आंकड़ा से कुछ समझना ठीक नहीं लगता, तो सीधे से छोड़ते हैं। तो इसके बाद कोई अपडेट डेटा नहीं है। इसके अलावा की बात करें तो कंपनी क्या किसी के साथ ऐसा फेस कर रही है जहाँ पे कुछ इसको किसी के साथ मर्ज की बात, किसी के बाद डेटा की बात या एबीसी की, इसका कुछ डेटा है क्या? शायद ऐसा है तो शायद कुछ हो सकता है, अदरवाइज हम इसकी पूरे पूरी डिटेल पे नहीं जाएंगे क्योंकि डेटा ही अपडेटेड नहीं है तो हम क्या जाएं इसके पे। सेंटिमेंटल में कुछ और कहती है क्या यहाँ पे, जहाँ पे देखा जा सकता है कि announcement of the change of management की बात किया था, resignation of managing director, managing director को रिजाइन करती नजर आई थी और सुनील अर्जन लोहा ने इसको जो मेन कंपनी के स्टार्टिंग में थे उनको रिजाइन करती, मतलब कंपनी शायद कहीं पर शिफ्ट करती नज़र आती है या क्या होता है, तो कोई लेटेस्ट अपडेट यहाँ पे हमारे सामने नहीं दिखता। ये होता तो शायद हम इसको नज़र लेने का प्रयास करते हैं।
दोस्तों सबसे बड़ी बात है जो मैं आपको बताऊं, मैं अपनी तरफ से ना कोई ट्रेडर्स की बात करता हूं, ना कोई एडवाइजरी की बात करता हूं, ओनली एज अ मार्केट में LEARNER हूं और जैसे ही लर्न करता हूं वो आपके सामने रखता हूं। उस लर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ आपको अच्छा लगे तो आप हमारे चैनल को लाइक कर सकते हैं, साथ में ज्वाइन बटन करके आप हमारे हमें सपोर्ट कर सकते हैं बेटर लर्निंग अवेयरनेस पर्पस को ध्यान में रखते हैं। अब सवाल आता है कि स्टॉक को लेकर क्या करें, और सवाल आता है कि स्टॉक लेकर करे क्या, तो हम मार्केट में कुछ क्या नहीं है इसको, लेकिन मार्केट तो लगातार चल रही, कई बार तीन परसेंट, कई बार सेंटिमेंटल इसके बारे में कुछ कहता है क्या? यदि हम बीएसई की तरफ चलें तो बीएसई इसके बारे में कुछ ऐसा सेंटिमेंट दर्शाता है तो कहती है लगातार वॉल्यूम इंक्रीज करते, एक्सटेंशन की बात उन्होंने किया था। इसके अलावा की बात करें तो कंपनी का जो सेगमेंट वाइज भी कोई रिवेन्यू है कि नहीं है, तो कहती नहीं है। इनके पीयर्स में देखा जाए तो पीयर्स में कहती है इनको लेकर के फिल्म प्रोडक्शन डिस्ट्रीब्यूशन का कामकाज है इसको, और पूरे के पूरे देखा जाए तो पूरे एक साल में डेटा देखा जाए तो कंपनी में वॉल्यूम हाई नहीं, जिनके पास है वो बेचने के लिए तैयार नहीं है। समझ में आ रही, बेचने के लिए तैयार नहीं है या कोई बड़ी पार्टी खरीदने के लिए यहाँ पे तैयार नहीं है, मतलब ऐसा ही आंकड़ा देती है। लेटेस्ट सेंटीमेंट की तरफ देखा जाए मैनेजिंग डायरेक्टर को रिजाइन करती नजर आती है। इसके अलावा कुछ और अपडेट तो देखने को नजर नहीं आती है। कॉर्पोरेट एक्शन में इंटरिम डिविडेंड तेरह के बाद उन्होंने कुछ दिया नहीं और यहाँ पे तेईस के बाद कोई डेटा नहीं है। और यहाँ पे ये देखा जाए एरोस मीडिया के अकॉर्डिंग तो यहाँ पे पी वी आर आइनॉक्स हैं, सीनेज अलायंस लाइन्स करके पी एन सी जैसे कंपनी शामिल है जो कि इनकी पीयर्स में रखा गया है। जबकि इसके पीयर्स में देखा जाए तो सन टी वी, पी वी आर, आइनॉक्स और जी टी जी इंटरटेनमेंट जैसे कंपनी को रखा गया। और इसका डेटा बिल्कुल लग रहा है कि पढ़ना बिल्कुल बेकार है क्योंकि इनका डेटा ही अपडेटेड है, इसलिए प्रति हम कुछ भी सर्च नहीं कर पाएंगे, कुछ कर नहीं पाएंगे। चलते हैं सीधे सीधे इसको समझते हुए कि मार्केट में गोल्डन रूल किसके बारे में क्या कहना। दोस्तों देखिए, गोल्डन रूल ये कहता है यदि आप हमारी खुद की हमारी खुद की स्टेबिलिटी है फाइनेंस के अंदर, ठीक है, चाहे मैं उस बात की नहीं कर रहा हूँ, अभी फाइनेंशियल नॉलेज है, हम ये बात कर रहा हूँ जो खुद के जो पैसे हैं उसको संभालने के तरीके हैं तो मार्केट में आप खुद भी ले सकते हैं और वो क्या है, खुद की रिस्क फैक्टर के अकॉर्डिंग मार्केट में ट्रेड लिया जा सकता है या बनाया जा सकता है। लेकिन उसके प्रति एक टर्म टारगेट प्लस एक ग्रोथ टारगेट दोनों को कंबाइंड कर दीजिए, उसमें जो हाइब्रिड निकलता है उसमें रिस्क फैक्टर को ध्यान में रख करके एसएल की प्रोविज़न को यूज करते हुए किया जा सकता है। किसी भी कंपनी को लेकर, किसी स्टॉक को लेकर के हम किसी स्टॉक को लेकर ना स्पॉन्सर करते हैं, ना कोई हमारे पास इस तरह के सिस्टम्स हैं और ना हम किसी रिकमेंडेशन की, की देने के हकदार बने। यहाँ पे देखा कि कंपनी पिछले एक पाँच सालों में इस तरह के मोमेंटल देखने को मिला। तो अब यहाँ पे देखिए मार्केट ने थोड़ा सा जंप तो किया लेकिन तो उससे ऊपर चली नहीं। यहाँ मार्केट लगातार पिछलती नज़र आई। मार्केट कई बार अपने ब्रेकआउट के आसपास पहुँचा लेकिन उसको शायद बेच बेच के बेच बेच के निकलती गई। तो गोल्डन रूल वही कहता है जो रिस्क रिस्क फैक्टर क्या है, क्या कहना चाहता है, उसके अकॉर्डिंग उसको रिस्क के अकॉर्डिंग एसएल भी यूज़ करना है और ऊपर ही लेवल के आसपास उसको जाके प्रॉफिट भी बुकिंग करना ज़रूरी है। नहीं तो प्रॉफ नहीं तो कहते हैं ना फ्रिज में रखे गए कुछ सामानें ख़राब हो जाती है, पोर्टफोलियो में कुछ सामानें ऐसे भी होते हैं जो देखते देखते भी पोर्ट आपकी निकल जाती है। यही कुछ आंकड़ा था, हमने समझने का प्रयास किया इरोस मीडिया को लेकर के। Thank you so much for joining दोस्तों, मिलते हैं नई लर्निंग के साथ, नई कंपनी के साथ। तब तक के लिए enjoy it and thank you so much.